हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं मुकेश आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से Travel Junoon में। भारत के उत्तर पूर्व में बसा मेघालय देश के खूबसूरत पर्यटन स्थलों में से एक है। मैंने भी हाल में इस राज्य का दौरा किया और इसकी सुंदरता ने मेरा मन मोह लिया। मैंने शिलोंग, Cherrapunji, Dawki की यात्रा की और साथ ही मेघालय के सुदूर हिस्सों में भी गया। Krem Liat Prah का सफ़र बेहद तकलीफ दे रहा।
बड़ी ही मुश्किल से यहाँ तक पहुँचे हैं और सुतुंगा रोड पकड़ी थी हम लोगों ने। सुतुंगा रोड के बाद 25 से 30 किलोमीटर हम लोग आए हैं अंदर और पूरा इंटीरियर एरिया है। यहाँ पर कोई हमें नहीं मिला, नो सिंगल साइन बोर्ड। ये जो इंटरनेट के ज़रिए हमें मुझे पता चला था वो था कि इंडिया की सबसे लंबी केव है Krem Liat Prah, बट एक बोर्ड नहीं है इस केव का यहाँ पर।
Krang Suri Waterfall पहुंचा तो सारा दर्द मानो छूमंतर हो गया। बॉर्डर पर उस रेखा को देखा जिसे आज तक किताबों के मानचित्र में देखता रहा था। यहाँ आंसुओं को रोक न सका। मैंने ये सब किया अपनी ही तरह सोलो ट्रैवलिंग कर रहे गौरव के साथ। गौरव महाराष्ट्र से आए थे। सबसे कमाल का दिन रहा जब हम एक बंगाली परिवार के घर पहुँचे और वहाँ पर हमने लंच किया। सचमुच यही था इनक्रेडिबल इंडिया।
तो हम बंगाली कम्युनिटी के घर पे आ चुके हैं। ये बॉर्डर का एरिया है बांग्लादेश और इंडिया का। क्या नाम है गांव का? कुरीखाल। कुरीखाल ना, का नाम है गांव का। और जो हमें साथी मिले थे उनका ही ये निवास है। और ये हम लोग जस्ट फ्रेश होने बाथरूम में। पूरा गांव ग्रामीण एरिया है और आप देख सकते हैं जो कल्चर है किस तरह से चेंज होता है उसका एक उदाहरण हमें देखा है। Shillong, meghalaya, Cherrapunji में अलग तरह का कल्चर है और यहाँ कल्चर अलग तरह का है, बिल्कुल टोटली डिफरेंट कल्चर है। रहन सहन, उठना बैठना, आप जब प्रवेश करते हैं इस एरिया में तो आपको पहनावा और जो गतिविधि होती है काम करने की वो भी आपको चेंज हो, होती हुई दिखती है। खेतों में लोग काम करते हुए दिखना दिखना शुरू हो जाते हैं आपको, और भी कई चीज़ें। तो आ, मैं अल्टीमेट एग्ज़ाम एक्सपीरियंस है मेरे जीवन का। आज मैं आ, मैंने पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं किसी ऐसे क्षेत्र में हूँ कि जहाँ कल्चरली मैं एक अंतर तो मैंने खुद को मतलब ट्रांजिशन का पीरियड तो मैंने देखा ही है कि किस तरह कल्चर बदलते हुए, लेकिन बॉर्डर का एरिया जहाँ पर जो कम्युनिटी है वो रह रही है और वो माइनॉरिटी कम्युनिटी किस तरह से यहाँ रह रही है, ये मैं पहली बार देख रहा हूँ।
आप मेरे व्लॉग चैनल में ही meghalaya tour की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि मेघालय की यात्रा कैसे करनी है। मेघालय दो शब्दों से बना है, मेघ प्लस आलय। मेघ मतलब बादल और आलय मतलब बादलों का घर। जिसे हम लोग शिवालय बोलते हैं, देवालय बोलते हैं, वैसे ही मेघालय भी है। मेघालय उत्तर पूर्व का एक ऐसा राज्य है जिसका गठन वहाँ की जनजातियों के नाम पर नहीं हुआ है। असम, नागालैंड, मिजोरम ऐसे राज्य हैं जहाँ का गठन वहाँ की मूल जनजाति के नाम पर हुआ है, लेकिन मेघालय के साथ ऐसा नहीं है। मेघालय धरती की सबसे ज़्यादा बारिश वाली जगहों में से एक है।
यहाँ बारिश और धूप का आंख मिचौली वाला रिश्ता रहता है। खासी, जयंतिया और गारो हिल्स से घिरा मेघालय कई खूबसूरत नज़ारों को दिखाता है। आइए जानते हैं कि कैसे आप मेघालय की एक परफेक्ट ट्रिप प्लान कर सकते हैं। मेघालय यात्रा पर हमने कई ब्लॉग भी लिखे हैं जिसमें आपको वहाँ की गहराई से जानकारी मिलेगी। आप इन्हें हिंदी में पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट www.traveljunoon.com पर लॉगिन कर सकते हैं। मेघालय यात्रा के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं। मेघालय भारत के उत्तर पूर्व में है। मेघालय को असम राज्य से अलग कर कर बनाया गया था। इसकी सीमाएं उत्तर और पश्चिम में असम और दक्षिण में बांग्लादेश के साथ लगती हैं। सबसे पहले जानते हैं कि क्या मेघालय जाना सेफ है। मेघालय देश के सबसे सुरक्षित राज्यों में से एक है। टूरिस्ट को यहाँ किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होती है। हाँ, भाषा और कम्युनिकेशन को लेकर थोड़ी अड़चनें ज़रूर आती हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी आपसे मन माफिक रेट नहीं वसूलता। यहाँ दूर दराज के गाँव में भी आपको बेहद सिविलाइज्ड लोग मिलते हैं। आपके कीमती सामान की सिक्योरिटी की पूरी गारंटी है। हमने खुद इसे महसूस किया। मेघालय फीमेल्स के लिए भी एक सेफ प्लेस है। यहाँ महिला प्रधान समाज है, इसलिए महिलाओं के खिलाफ क्राइम नहीं दिखाई देता है। मैंने नोंग्रियाट, भोलागंज, जयंतिया हिल्स के सुदूर गांवों की यात्रा की और मैं आपसे इन्हीं अनुभवों के आधार पर ये बातें शेयर कर रहा हूँ।
फाइनली देखो हमने हमने एक एक सामान चेक कर लिया बैग का, और बैग में देखिए हर सामान जस का तस जैसा हम रख के आए थे वैसा ये। गौरव, कैसा आपका एक्सपीरियंस है बैग को और सामान को देख?
मतलब बहुत ही अलग मतलब काफ़ी ऑनेस्टी मतलब अलग ही लेवल
ऑनेस्टी ऑनेस्टी एकदम यहाँ पे पीक लेवल पर है दोस्तों। मैं एक भरोसा होता है ना, हम भरोसे को हमने पहले भी देखा था, उसी भरोसे पर हमने भरोसा करके हम बैग छोड़ के आए थे। और देखिए वो शख्स जो थे जिन्होंने हमारा बैग रखा था, उनसे दूसरे शख्स हमारा बैग लेके आए हैं और हमारे बैग में लॉक नहीं था, वो बताया हमने बिना।
और काफ़ी मतलब हेल्पफुल लोग हैं।
हाँ
और जैसे कि हमारा पहले प्लान था जल्दी विजिट करके रिटर्न जाना, जो कि हमारा हुआ नहीं एंड टाइम पे अंधेरे के वजह से, तो वो टाइम पे फिर वो काफ़ी मदद हुआ लोगों का।
हाँ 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 वेरी नाइस। मैं मतलब मुझे आज तक मैंने कहीं ऐसा कुछ देखा नहीं, लेकिन बेहतरीन मुझे मैं फीलिंग जो है आप देखेंगे यहाँ के लोगों का तो जो ज़बान है ना उनकी, वो मैं उनका कायल हो चुका हूँ, गजब हाल है।
कैसे पहुँचे मेघालय? नॉर्थ ईस्ट के दूसरे राज्यों की तरह मेघालय का एंट्री पॉइंट भी गुवाहाटी ही है। शिलोंग न सिर्फ मेघालय की राजधानी है बल्कि एक इम्पॉर्टेंट शहर भी है। आप अपनी मेघालय ट्रिप को शिलोंग से ही शुरू करें। आप शिलोंग में ही ठहर कर पूरा राज्य घूम सकते हैं। शिलोंग में डोमेस्टिक एयरपोर्ट है जो कोलकाता, गुवाहाटी और नई दिल्ली से कनेक्टेड है, लेकिन शिलोंग पहुंचने का सबसे बेहतर तरीका गुवाहाटी से होकर यहां तक आने का है। यहां से नज़दीकी रेलवे स्टेशन गुवाहाटी है। आपको गुवाहाटी रेलवे स्टेशन के बाहर पलटन बाज़ार से जीप, कैब्स और शेयरिंग टैक्सी मिल जाती है। आप पलटन बाज़ार के बस स्टेशन से असम ट्रांसपोर्ट की बस लेकर भी शिलोंग आ सकते हैं। ये तरीका सबसे बेस्ट रहता है। गुवाहाटी के आईएसबीटी बेलटोला से रेगुलर बसें मिलती हैं, जबकि पलटन बाज़ार के बस स्टेशन से तय शेड्यूल पर ही बसें मिलती हैं।
आप ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं। गुवाहाटी से शिलोंग तक के किराए की बात करें तो गुवाहाटी हवाई अड्डे से शिलोंग के लिए अगर आप छोटी गाड़ी करते हैं तो इसका किराया होता है पच्चीस सौ रुपये और गुवाहाटी हवाई अड्डे से अगर शिलोंग के लिए आप बड़ी गाड़ी करते हैं तो इसका किराया लगभग पैंतीस सौ रुपये होता है। गुवाहाटी रेलवे स्टेशन से अगर शिलोंग के लिए आप छोटी गाड़ी करते हैं तो इसका किराया लगभग पच्चीस सौ रुपये होता है। वहीं गुवाहाटी रेलवे स्टेशन से ही शिलोंग के लिए बड़ी कार करने पर इसका किराया लगभग तीन हज़ार रुपये होता है। गुवाहाटी पल्टन बाज़ार से शिलोंग अंजलि बस स्टैंड तक शेयरिंग सुमो का किराया तीन सौ से लेकर साढ़े तीन सौ रुपये के बीच होता है। वहीं गुवाहाटी पल्टन बाज़ार से शिलोंग के अंजलि स्टैंड के लिए शेयरिंग कैब का किराया चार सौ से पाँच सौ रुपये के बीच होता है। गुवाहाटी पल्टन बाज़ार बस स्टैंड से शिलोंग पुलिस बाज़ार बस स्टैंड तक असम ट्रांसपोर्ट की बस का किराया लगभग एक सौ नब्बे रुपये होता है। मेघालय यात्रा में आपका पहला पड़ाव शिलोंग ही होगा। शिलोंग से आपको अलग अलग जगहों की यात्रा करनी होगी। मेघालय में अलग अलग जगहों पर जाने के लिए येलो टैक्सी और बसें मिलती हैं। और लोकल साइट सीन हो या लॉन्ग डिस्टेंस टूर, शिलोंग के पुलिस बाज़ार से हर तरह की टैक्सी मिल जाती है। मेन टैक्सी स्टैंड पुलिस बाज़ार है, यहाँ से आपको टैक्सियाँ मिल जाती हैं। सिटी टूर के लिए बस भी अवेलेबल रहती है। meghalaya tourism का ऑफिस पुलिस बाज़ार में ही है। आप वहां से सिटी टूर और कई साइट सीन टूर को बुक कर सकते हैं। यहां से आप Cherrapunji, Mawlynnong, Dawki और दूसरी जगहों की यात्रा कर सकते हैं। आप टूरिज्म ऑफिस से घूमने के लिए कार किराए पर भी ले सकते हैं। शिलोंग में टू व्हीलर किराए पर कहाँ से लें? केटिंग रोड इसके लिए सबसे बेस्ट है। यहाँ से आपको हर तरह का टू व्हीलर किराए पर मिल जाता है। स्कूटी का किराया छः सौ रुपये से आठ सौ रुपये प्रतिदिन होता है। इसमें पेट्रोल शामिल नहीं होता है। और वहीं रॉयल एनफील्ड का किराया पंद्रह सौ से अठारह सौ रुपये के बीच होता है। आपको हेलमेट भी मिलता है। आप एक्स्ट्रा हेलमेट भी मांग सकते हैं। आपको टू व्हीलर किराए पर लेने के लिए अपना आईडी जमा करना होता है। पुलिस बाज़ार के टैक्सी स्टैंड से आप मेघालय में कहीं भी घूमने के लिए टैक्सी बुक कर सकते हैं। अगर आप शेयर्ड गाड़ी में सफ़र करना चाहते हैं तो बड़ा बाज़ार से इसकी सेवा भी मिलती है। यहाँ सुमो स्टैंड से आप दूसरी जगहों के लिए शेयर्ड सुमो ले सकते हैं। हालांकि ऑफ बीट जगहों के लिए शेयर्ड गाड़ियाँ कम ही मिलती हैं, तो अगर आप शेयर्ड गाड़ी से मेघालय घूमना चाहते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा समय लेकर चलें। आइए अब जानते हैं कि मेघालय घूमने के लिए सबसे बेस्ट टाइम क्या है। मेघालय घूमने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से लेकर मार्च तक का रहता है, लेकिन अगर आप वाटरफॉल को पूरे शबाब पर देखना चाहते हैं तो मानसून के एंड में आना ही सही रहेगा। ये वक्त अगस्त से अक्टूबर की शुरुआत तक का होता है। मेघालय भारत की ऐसी जगह है जो हर सीज़न में खूबसूरत रहती है। टूरिस्ट के लिए फेवरेट टाइम मानसून ही रहता है, लेकिन दूसरे सीज़न भी कम दिलचस्प नहीं रहते हैं। आप मेघालय कब जाएं ये डिपेंड करता है कि आप वहां क्या करना और कहां घूमना चाहते हैं। अप्रैल से जून यानी गर्मी में, इस दौरान मौसम काफ़ी सुहावना रहता है और टेम्परेचर भी कम रहता है। ये वक्त मेघालय घूमने का पीक सीज़न है। हाँ, इस दौरान झरनों में पानी कम होता है। इस दौरान अगर आप मेघालय आते हैं तो Cherrapunji में सेवन सिस्टर वाटरफॉल्स भी शायद ही दिखाई दे।
जुलाई से सितंबर मानसून में मेघालय में मानसून जून में ही आता है। हालांकि जुलाई से यह पीक पर होता है। मेघालय धरती पर सबसे ज़्यादा बारिश वाली जगहों में से एक है। मेघालय में मानसून का वक्त भी बेहद खूबसूरत रहता है। सब कुछ हरा भरा दिखाई देता है और इसी दौरान झरनों को मानो नई ज़िंदगी मिल जाती है। इस दौरान Cherrapunji और मौसिनराम खास तौर से खिल उठते हैं। हालांकि इस दौरान आपको Dawki की उमगोट नदी में साफ पानी नहीं मिलता है। अगर आप इस दौरान मेघालय आते हैं तो रेनकोट ज़रूर अपने साथ रखें। अक्टूबर से नवंबर के महीने में यह मेघालय घूमने के लिए सबसे अच्छे मौसमों में से एक है। इस दौरान बारिश नहीं होती है, लेकिन बारिश के बाद के असर दिखाई देते हैं। मौसम धूप और ठंड से भरा रहता है। ट्रैक के लिए यह परफेक्ट समय होता है। दिसंबर से फरवरी यानी सर्दियों में इस दौरान मौसम काफ़ी ठंडा रहता है। ये वक्त Dawki घूमने के लिए बेस्ट रहता है, क्योंकि इस दौरान आप वहाँ की उमगोट नदी का साफ पानी देख सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि मेघालय की ट्रिप में कौन-कौन सी जगहें आप घूम सकते हैं। शिलोंग मेघालय की राजधानी शिलोंग एक वाइब्रेंट शहर है। यह मॉडर्न सिटी है। यहाँ के आर्किटेक्चर पर अंग्रेज़ी शैली का असर साफ दिखाई देता है। शिलोंग को पूरब का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। यहाँ कई बाज़ार हैं। पुलिस बाज़ार यहाँ का सबसे ज़्यादा भीड़ भाड़ से भरा इलाका है। शिलोंग में कई कैफ़ेज़ भी हैं। शिलोंग में आप Ward's Lake, Lady Hydari Park, Shillong Peak, Elephant Falls, Shillong golf course, Laitlum Canyon, Umiam Lake और चर्च घूम सकते हैं। यहाँ का स्ट्रीट फूड भी आप ट्राई कर सकते हैं। शिलोंग घूमने के लिए आपको दो दिन का वक्त लगेगा। Cherrapunji नौखालिकाई वाटरफॉल पर ढलता हुआ सूरज देखें। Cherrapunji को सोहरा के नाम से भी जाना जाता है। यह शिलोंग से 60 किलोमीटर दूर है। आप शिलोंग से Cherrapunji जा सकते हैं और एक दिन में वापस भी आ सकते हैं। meghalaya टूरिज्म Cherrapunji के लिए टूर भी आयोजित करता है, लेकिन अगर आप वहां एक नाइट के लिए स्टे करते हैं तो आपको अच्छा अनुभव मिलेगा। Cherrapunji के लिए शेयरिंग कैब बड़ा बाजार से मिल जाती है। येलो सुमो आपको मेघालय में दूसरी जगहों पर भी घुमाती है। आप बड़ा बाजार से Cherrapunji के लिए पर्सनल कैब भी बुक कर सकते हैं। मौसिनराम से पहले Cherrapunji को ही धरती की सबसे नम जगह कहा जाता था। आज भी मानसून में यहाँ की खूबसूरती देखते ही बनती है। Cherrapunji में आप नौखालिकाई वाटरफॉल को देखें, जो चौथा सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। सेवन सिस्टर फॉल भी यहाँ गजब का नज़ारा पेश करते हैं। मौसमाई और अरवाह केव को भी ज़रूर देखें। Cherrapunji से आप मौसिनराम जा सकते हैं और खासी मोनोलिथ भी। बड़ा बाज़ार से Cherrapunji तक का किराया लगभग तीन हज़ार रुपये है। नोंग्रियाट गांव का ट्रैक Cherrapunji का बेहतरीन अनुभव आपको नोंग्रियाट गांव में डबल डेकर रूट ब्रिज गए बिना नहीं मिल सकता। इस ब्रिज को लिविंग रूट ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है। टेरना से नोंग्रियाट तक पहुंचने के लिए रास्ता बहुत आसान है। गांव तक पहुंचने के लिए आपको पैंतीस सौ सीढ़ियां पार करनी होती हैं, लेकिन एक बार जब आप नोंग्रियाट पहुंच जाते हैं तो रास्ते की छोटी-मोटी तकलीफ़ों को भूल जाते हैं। यहाँ की मेज़बानी कमाल की है और यहाँ के लोग और भी कमाल के हैं। आप एक रात के लिए यहाँ ज़रूर रुकें।
हम डिस्क्रिप्शन में आपको स्टे करने के लिए हट की डिटेल दे रहे हैं। आप उस नंबर पर कॉल करके सीधे नोंगरियाट गांव के हट ओनर से संपर्क कर सकते हैं। Mawlynnong एशिया का सबसे स्वच्छ गांव। Mawlynnong को एशिया का सबसे स्वच्छ गांव घोषित किया जा चुका है। यह जगह शिलोंग से लगभग 80 किलोमीटर दूर है। शिलोंग को अपना बेस बनाते हुए आप यहाँ भी एक दिन में जाकर वापस आ सकते हैं। आप Dawki और Mawlynnong को एक दिन के टूर में शामिल करें। Mawlynnong में कई होम स्टे भी हैं जहां आप रात के लिए रुक सकते हैं। गांव बेहद साफ सुथरा और सिस्टमेटिक ढंग से बनाया गया है। जगह जगह बांस के कूड़ेदान हैं। एक लिविंग रूट ब्रिज भी यहाँ पर है। चारों ओर हरियाली और रंग बिरंगे फूल आपका दिल जीत लेते हैं। Mawlynnong में रिवाई गांव के single decker living root bridge को देखिए। यहाँ एक बैलेंसिंग रॉक है जिसे आप देख सकते हैं। बांस से बनाए गए स्काई वॉच पर चढ़कर आप बांग्लादेश की घाटियों को भी निहार सकते हैं। मावफ्लॉन्ग मावफ्लॉन्ग सेक्रेड ग्रोव्स शिलोंग से लगभग 45 किलोमीटर दूर ईस्ट खासी हिल्स में स्थित है। एक बार जब आप यहाँ पहुँच जाते हैं तो नीले आसमान के नीचे हरे भरे मैदानों और घने जंगलों को देखते ही रहते हैं। आप मावफ्लॉन्ग के लिए शेयर्ड सुमो भी ले सकते हैं। वहाँ एक रात रहने की योजना बनती है तो बता दें कि इस जगह ठहरने के ऑप्शंस मौजूद हैं। ये एक सेक्रेड ग्रोव है जिसे खासी जनजाति बेहद पवित्र मानती है। सेक्रेड ग्रोव में आम तौर पर कई औषधीय पौधे और जड़ी बूटियां होती हैं। Dawki क्रिस्टल रिवर उमगोट को देखने के लिए आप Dawki ज़रूर जाएं। ये जगह बांग्लादेश से सटी हुई है। नदी का एक छोर बांग्लादेश में है। वहाँ आपको ढेरों बांग्लादेशी नहाते खेलते मिल जाएंगे। Dawki बांग्लादेश सीमा से सटा भारत का आखिरी शहर है। शिलोंग के बड़ा बाजार से आपको यहाँ के लिए शेयर्ड सुमो भी मिल जाती है। आप Dawki में रुक भी सकते हैं। यहाँ कैंपिंग के ऑप्शंस हैं। यहाँ आएँ तो बोटिंग के अलावा स्कूबा डाइविंग, क्लिफ जंपिंग और फिशिंग करना बिल्कुल ना भूलें। Krang Suri waterfall. Shillong से Krang Suri waterfall की दूरी छियासी किलोमीटर से ज़्यादा है। इसमें लगभग तीन घंटे लग जाते हैं। ये वाटरफॉल जयंतिया हिल्स में है। ये वाटरफॉल भले ही शिलोंग से दूर है, लेकिन अगर आप यहाँ एक बार पहुँच जाते हैं तो यकीन मानिए ये जगह आपको परियों के किसी देश जैसी लगेगी। वाटरफॉल जादुई दुनिया की तरह लगता है। यहाँ आप स्विमिंग भी कर सकते हैं। लाइफ जैकेट किराए पर अवेलेबल रहती है। मेघालय यात्रा पर हमने कई ब्लॉग लिखे हैं जिसमें आपको वहाँ की गहराई से जानकारी मिलती है। आप इन्हें हिंदी में पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट www.traveljunoon.com पर लॉगिन कर सकते हैं। मेघालय यात्रा के वीडियोस देखने के लिए यूट्यूब चैनल पर मौजूद हमारी प्लेलिस्ट meghalaya tours में जाएं। आइए अब जानते हैं कि मेघालय यात्रा के दौरान क्या-क्या खाएं। आप यहाँ पर पोर्क रोस्ट खा सकते हैं। ये फूड कल्चर आपको बेहद पसंद आएगा। वेज खाने वालों के लिए यहाँ पर थोड़े लिमिटेड ऑप्शंस हैं। हाँ, रेस्टोरेंट अवेलेबल हैं। पुलिस बाज़ार के पास जीएस रोड पर कई नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट आपको मिलते हैं। राइस खासी कुजीन का अहम हिस्सा है। लंच और डिनर में राइस ज़रूर शामिल रहता है।
अब जानते हैं मेघालय में कहाँ ठहरें। शिलोंग में हर रेंज के होटल आपको मिल जाते हैं। पुलिस बाज़ार के पास क्विंटन रोड पर आपको सस्ते होटल मिलते हैं। इसके अलावा ही आसपास अपनी रेंज के हिसाब से आप अफोर्डेबल होटल भी बुक कर सकते हैं। हाँ, Dawki, Mawlynnong, Cherrapunji जैसी जगहों पर आपको होम स्टे मिलते हैं। आइए अब जानते हैं कि मेघालय की ट्रिप में खर्चा कितना आता है। मेघालय में एक दिन स्टे का खर्च औसतन 1200 से 1500 रुपये लेकर चलिए। आपके पास इससे कम खर्च का भी ऑप्शन मौजूद रहता है। फूड और ट्रांसपोर्ट यहाँ महंगा नहीं है। आपको मेघालय यात्रा पर बनाया गया हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। ऐसे ही दिलचस्प वीडियो के लिए देखते रहिए Travel Junoon. और अगर आप हिंदी में हमारे ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो जुड़े रहिए वेबसाइट Travel Junoon डॉट कॉम के साथ। मिलता हूँ अगली बार एक नए वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा।